पत्थरबाजी के मास्टर मैंड को तीन दिन की रिमांड पर भीज दिया गया है, स्पेशल कोट ने पेशी के बाद पुलिस रिमांड पर भीजा उस पर है और इस पूरे मामले में कई तरह की सफाई और तमाम जद्दो जहत के बाद आखिरकार उसे बीते रोज गिरफतार करही लिया गया जो जिला अदालत में आत्म समर्पन करने के लिए पहुंचा था लेकिन पुलिस ने उसे जे कोट में पहुंचने से पहले ही धर लि अदली बताएगा और इस पूरे घटना करम को अंजाम देने के लिए किस तरह की प्लैनिंग थी कौन लोग और इसमें शामिल हैं और आगे की इसकी क्या योजनाएं हैं और क्या वाकई ये एक समय काल पर इस सिती के अनुसार घटी थुई घटना थी या फिर इसकी पूरी अब ही बहुत सारे चीजों की फुलासे होने बागी हैं इस मामले में कई अंगल पर जाच करें हाजी शहजाद इसमें मुठ्यारों की उनकी पूच्टाज से बहुत सारे फुलासे होने सबाब खबर विदिशा से जहाँ पर एक गाड़ी में बड़ी संख्या में गौवन्षों का मिलना पाया गया और गुसाई लोगों ने यहां मार पीट भी की और इस दोरान बाहन में तोर्फोर्ट भी की गई है मौके पर पहुची पुलिस मामले की जाच में जुड़ गई है सिविल लाइन थानक शेत्र का ये पूरा मामला सामने आया है खबर विदिशा से है जहाँ पर गाड़ी में बड़ी संख्या में गौवन्ष मिले और इस की पुरा घटनक्रम हुआ जब गौवन्ष से ले जाया जा रहा वाहन पकड़ लिया गया और तसकरों को जम कर पीचा गया विदिशा से सामने आई ये तस्वीरें तारवाई क्या कुछ चल रहे है इस पर और आगे डिटेल्स पहुचाएंगे आप तक फिलहाल जो तस्वीरें हैं ये उस पक की जब गौवन्षों की तसकरी के आरोप में वाहन चालक और उसके सहयोगी को पकड़ लिया गया और इस वाहन से ताफी गौवन्ष मिले हैं और अब पुलिस क्या कुछ कारवाई करेगी क्या डिटेल्स इसमें मिलती हैं आगे जान और खबर शिबनी से जहां पर दो भाईयों की बीच लाठी डंडे चल गए लखना दौन तहसील में दो भाईयों में मारपीट हो गई और मारपीट की कुछ तस्वीर भी सामने आए दरसल जमीन बटवारे का ये पूरा विवाद था और धनक कड़ी गाओं के रहने वाले दोनों भाई बताए जा रही हैं तहसील न्यायले में पेशी पर दोनों आए हुए थे और पुलिस ने दोनों भाईयों पर मामला विवाद की जो तस्वीर हैं वो सामने आई जहां पर पूरा विवाद हुआ ये तहसील कार्याले का परिसर है जहां पर जमकर डंडे चल रहे हैं और ये कोई दुश्मन नहीं ये दोनों आपस में भाई हैं और जमीन के लिए इनकी लड़ाई है आखिर दो भाईयों के बी जमीन बटवारे का ये पूरा विवाद है सिवनी से ये तस्वीरें सामने आएं और बरते आगे बिलासपर में आरोपियों का जुलूस निकाला गया पुलिस ने बदसलूकी के आरोपियों का बाकाइदा जुलूस निकाला गया है जर्मास्ट में पर डीजे बंदे करने पर विवाद हुआ था और विवाद इतना जादा के पुलिस पर ही हमला कर दिया गया बदसलूकी की गई और 10 आरोपियों इसमें एक नाबालिक भी है जिने गिरफतार करके इनका शहर में जुलूस निकाला गया है तस्वीरा कर भापन कर भापन कर दो